जय माता दी दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। काफ़ी अरसे बाद वीडियो बनाया जा रहा है, समय की पाबंदी के कारण या कह सकते हैं समय कम होने के कारण, परंतु आज आप सभी के सवालों के जवाब देते हुए ये वीडियो जो है आप सभी उन भाई बहनों के लिए काफ़ी काम में आने वाला है जो इस समय जो है काफ़ी समस्याओं से जूझ रहे हैं या उनके घर में काफ़ी नेगेटिविटी दिखाई दे रही है। कई लोगों के सवाल आए थे कि इस समय में हम कैसे अपने घर की सुरक्षा करें, कैसे अपने आप की सुरक्षा करें, अपने बच्चों की सुरक्षा करें, साथ ही साथ अपने घर में पवित्र वातावरण को जो है बढ़ाएं। तो सबसे पहले मैं कहूँगी हिंदू धर्मशास्त्र के अनुसार जैसे आप सभी जानते हैं कि जो कपूर होता है, देसी कपूर मैं यहाँ कहूँगी, सिंथेटिक कपूर नहीं जिसमें से खुशबू नहीं आती है। देसी कपूर जो होता है वही आपके जीवन में आपको बहुत सारा लाभ देता है और वो बहुत आसानी से सभी दूर प्राप्त हो जाता है। सभी हिंदू घरों में जो है ये आसानी से मिलता भी है। हम पूजा पाठ में, माता की आरती में या भगवान के आगे जो जोत जलाते हैं उसमें इसका प्रयोग करते हैं। आप सभी को पता है कि हिंदू धर्मशास्त्र में हम सभी चीज़ें जो पूजा पाठ में यूज़ में लाते हैं वो कितनी काम में आती हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखते हैं, हम पहले कपूर की बात करेंगे, उसके बाद हम जो है तुलसी जी के पत्तों की बात करेंगे जो कि आपके जीवन में बहुत सी खुशियाँ लेकर आएगी। वास्तुशास्त्र एवं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कपूर के काफ़ी फायदे बताए गए हैं। अ, होता क्या है, जब आप कपूर को जलाते हैं, जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जब आप तेल का दीपक लगाते हैं तो आपके घर में एक घंटे तक की जो है काफ़ी पवित्रता बनी रहती है, और आप जब घी का, देसी घी का दीपक जलाते हैं तो चार घंटे तक की पवित्रता बनी रहती है। परंतु जब आप कपूर का दीपक जलाते हैं तो आपके पितृ तो खुश होते हैं, साथ ही साथ पितृ दोष की समस्या दूर होती है, वास्तु दोष जो है वो दूर होगा, साथ ही साथ आपके जीवन में जो है खुशहाली आती है। तो इस कठिन समय में सभी को, जो लोग, अ, अपने काफ़ी परेशानी महसूस कर रहे हैं, घर में काफ़ी झगड़े का, तनाव का माहौल हो रहा है, या आपके घर में आपको लग रहा है कि बीमारी का आगमन हो रहा है, तो इस समय पर अपने घर में सुबह और शाम एक बट्टी चाहे परंतु देसी कपूर ज़रूर जलाएं। इससे क्या होता है, कीटाणु भी मरते हैं घर में, प्रदू-, जो दूषित हो चुका सामान हो, जैसे वास्तु दोष के कारण भी कई बार हमें समस्या आती है, तो वो भी दूर होंगी। पितृ आपके जब खुश होंगे तो वो अपने आप ही आपको आशीर्वाद देके एक सुरक्षा का घेरा बनाते हैं। और कपूर जिन घरों में जलता है उनके घर के आसपास जो है सदैव सुरक्षा का एक घेरा होता है, जिसके कारण कोई भी बाधा जो है उनके घर में प्रवेश नहीं कर पाती है। यहाँ पर अगर आप, अ, देसी कपूर जो होता है उसको नारियल के तेल में मिला दें, हल्का सा नारियल के तेल में मिलाकर अगर अपने पैरों के तलवों में लगाकर रात को सोते हैं तब आपको शांति की नींद तो आती आती है, साथ ही साथ आपके अंदर अगर कोई कीटाणु होते हैं या आपको इस समय में अगर कोई कठिनाई महसूस हो रही है, काफ़ी तनाव बढ़ चुका है, तो उससे भी आपको राहत मिलेगी। साथ ही साथ आपके जीवन में जो है नए नए मार्ग खुलेंगे और आसपास का जो आपका सुरक्षा घेरा होता है वो स्ट्रांग होता है। जब सुरक्षा घेरा अपने आप बनता है तो व्यक्ति विशेष को किसी ज़्यादा मेडिटेशन की या ज़्यादा पूजा पाठ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। समय की कमी के कारण अगर आप इस समय पर पूजा पाठ ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं या आपको लगता है कि आप जो है काफ़ी वीक हो चुके हैं, आपको जो है बहुत ज़्यादा सुस्ती महसूस हो रही है, चिड़चिड़ापन बहुत महसूस हो रहा है, नेगेटिविटी बहुत आ रही है ख़ासतौर पर, तो ये जो उपाय है आप सभी को करना चाहिए। साथ ही साथ मैं कहूँगी अगर इस समय पर आपके आ, समय जो है, जैसे कई लोग अभी दफ्तर नहीं जा रहे हैं, कई लोगों के पास जो है समय काफ़ी बच रहा है, तो मैं यही कहूँगी कि आप जो है पूजा पाठ में अपना ध्यान लगाएं, मेडिटेशन ज़रूर करें। मेडिटेशन जो व्यक्ति करता है, जब उसके सातों चक्र उसके एक्टिव होते हैं या उसके आसपास सुरक्षा घेरा होता है, तो उसके जितने भी आसपास की नेगेटिविटी होती है दूर होती है और उस व्यक्ति विशेष पर ख़ास तौर पर किसी भी प्रकार का जो है बाधाएं उत्पन्न नहीं होती हैं। साथ ही साथ जिन घरों में तुलसी जी के पत्ते हैं वो इस समय पर आपको काफ़ी कारगर महसूस करवाएंगे और इस समय पर आपके वो काफ़ी काम भी आने वाले हैं। तो कैसे काम आएंगे? सबसे पहले तो आप सभी को जो है रेगुलर जो घर की महिलाएं हैं उन्हें तुलसी जी की सेवा आराधना जैसे उनके जीवन में वो करती हैं वैसे करना है। शाम के समय घी का नहीं तो तेल का दीपक अवश्य जलाएं। इसके अलावा जब तुलसी जी सूखती है, जैसे उनके पत्ते कोई सूख के जो ज़मीन पर गिर जाते हैं, उन्हीं पत्तों को आपको इस उपाय के लिए यूज़ में लाना है। जो पत्ते सूख कर नीचे गिर गए हैं उन पत्ते को आप इकट्ठा कर लें और उसके बाद हफ्ते में या दो चार दिन में जो है अपने घर में कपूर में मिलाकर उन सभी पत्तों को जलाकर जो है पूरे घर में जो है उसका धुआं दें। इससे क्या होगा, जो तुलसी जी हैं वो भी बहुत काम आती हैं वातावरण को शुद्ध करने में, बाधाओं को दूर करने में, और जो इसे अगर आप एक तरीके से देखें तो कीटाणु भी आपके घर के नष्ट होते हैं। साथ ही साथ पितृ भी आपके खुश होंगे और देवी ईश्वरी कृपा भी जो है आपके घर पर सदैव बनी रहेगी। बहुत आ, मैं कहूँगी बिना पैसे का एक ऐसा उपाय है जो कि इस समय पर आपको काफ़ी मानसिक परेशानियों से दूर करेगा और आपको जो है जीवन में सफलताएं दिलाएगा। क्योंकि इस समय पर काफ़ी लोग जो है मानसिक परेशानियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और लोग काफ़ी सवाल कर रहे हैं कि कोई एक ऐसा उपाय बताइए जो कि हम घर के बाहर जाए बिना कर सकें, या कोई ऐसी चीज़ बताइए जो कि हम घर में बड़ी आसानी से कर लें। तो ये जो उपाय है बहुत अच्छा उपाय है। अगर आपके आसपास कोई पड़ोसी भी रहते हैं जिन्हें इस समय पर ज़रूरत पड़ती है, तो जो तुलसी जी के सूखे हुए पत्ते हैं, कपूर है, उन्हें ज़रूर दें ताकि वो भी अपने घर में जो है इस प्रकार शुद्धि कर सकें। आप सेग जो होती है वो भी आप जानते हैं, जैसे जो टैरो रीडर्स हैं या जो मेडिटेशन से या रैकी से जुड़े जितने भी लोग हैं उन्हें पता है कि उसका धुआं देने से व्यक्ति विशेष के आसपास की जितनी नेगेटिव एनर्जीज होती हैं वो दूर हो जाती हैं। साथ ही साथ उनके घर में जो है बहुत शुद्धि का वातावरण होता है। परंतु इस समय पर वो चीज़ें ना उपलब्ध होने के कारण हिंदू धर्मशास्त्र में भी इस बारे में बताया गया है, जो सूखे हुए तुलसी जी के पत्ते होते हैं अगर आप उनका धुआं अपने घर में जलाते हैं तो ये यज्ञ के बराबर कार्य करता है। तो इसमें आप देसी कपूर मिला लीजिए, उसके बाद अपने पूरे घर में जो है इसका धुआं दीजिए, तो इससे क्या होगा, आपके जीवन में जो है शांति का अनुभव आप अपने आप करने लगेंगे। साथ ही साथ घर के अंदर सकारात्मकता को या ऊर्जाओं को और बढ़ाने के लिए जो आपकी रक्षा करें इस समय पर, आपको कपूर के अंदर घी में भिगोकर जो है इसे आप जो है अपने घर के किसी भी कॉर्नर में रख सकते हैं। अगर घी में नहीं मिलाकर रख सकते हैं तो केवल कपूर की जो छोटी-छोटी बट्टियां होती हैं उन्हें ही पूरे कोनों में रख दीजिए, जिससे कि चारों तरफ से ऊर्जाएं जो हैं आपके घर में प्रवेश करें और सकारात्मक ऊर्जाएं जो हैं आपके इस समय पर आपका साथ दें। और यहाँ पर एक बात और कहूँगी, जो तुलसी जी के पत्ते होते हैं उनका तोरण बनाकर भी आप जो है अपने घर के द्वार पर लगा सकते हैं। अगर आप फ्लैट में रहते हैं या यूनिट्स में रहते हैं, नहीं कर सकते हैं, तो आप जो तुलसी जी का एक पत्ता होता है डेली अपने द्वार पर रख सकते हैं। इसके अलावा जो कपूर होता है इसे भी बांध कर या अपने द्वार के आसपास आप रखें, जिससे क्या होगा आपके वातावरण में शुद्धि आती है। जो कपूर होता है केवल उपायों के लिए या आ, केवल जो है आरती के लिए यूज़ में नहीं आता है, यह घर की बहुत सारी चीज़ों को जो है सकारात्मक बनाने में भी कार्य में लिया जाता है। वहीं यहाँ पर मैं कहूँगी कि इस समय पर आपको जो है सूर्यास्त के समय पर कपूर का एक दीपक ज़रूर जलाना चाहिए। इससे क्या होता है, आपके घर में स्थापित जितने भी देवी देवता हैं उनका वास सदैव सदैव के लिए स्थायी हो जाता है आपके घर में। और जब देवी शक्तियाँ हमारे घर में विराजमान होने लगती हैं तो अपने आप ही जो नेगेटिविटी है या जो परेशानियाँ होती हैं या जो बीमारियाँ होती हैं वो अपने आप घर से जाने लगती है। जितना आपके घर का वास्तु स्ट्रांग होगा, जितने आपके घर में पॉजिटिविटी रहेगी, उतनी ही आपके जीवन में जो है खुशियाँ आने लगेंगी और साथ-साथ आपके घर से जितनी भी चीज़ें बुरी चीज़ें हैं जो वो दूर जाने लगेंगी। आशा है ये छोटे से उपाय आपके जीवन में बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जीज लेके आएंगे। इस समय पर सुरक्षा घेरा आप इन्हीं चीज़ों से बनाइए। समय ना होने के कारण या चीज़ों की कमी के कारण ये दो छोटी चीज़ें कपूर और जो तुलसी है ये बहुत आपके काम में आने वाली है। आप ये उपाय करके देखें, आपको खुद को जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा इन चीज़ों से मिलेगा। तो आशा है आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।